नमस्कार। सुंदर सी Wheat grass, गेहूँ घास, सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद और कितना सुंदर ये हमने उगाया है। आप भी उगा सकते हैं। आइए समझते हैं कैसे आप उगाएँगे। ये हमने मिट्टी ली है, किसी भी पुराने डब्बों में, मिठाई के डब्बों में, प्लास्टिक के डब्बों में मिट्टी ले लीजिए, उसको एक समान कर लीजिए, अच्छी सी पत्थर वत्थर हटा दीजिए उसमें से। अब हमने लिए गेहूँ, इसके ऊपर हमने गेहूँ डाला। डब्बा पूरा मिट्टी से ऊपर तक नहीं भरा था अभी हमने। अब हम गेहूँ फैला रहे हैं, अच्छी मात्रा में गेहूँ डालने हैं। ये आप अक्टूबर के अंतिम महीने से गेहूँ को उगाने का आसानी से हम घर में कर पाते हैं। अब इस गेहूँ के ऊपर हमने और मिट्टी डाली। अच्छी मिट्टी की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, पत्थर नहीं होने चाहिए, और वो अच्छे से एक समान हम फैला देंगे इसके ऊपर। ये देखिए क्या बढ़िया तरीके से हमने फैला दी मिट्टी। बिल्कुल जहां भी गेहूं दिख रहे हैं वहां पर थोड़ी-थोड़ी मिट्टी हम डाल देंगे। इस प्लास्टिक के डब्बे में नीचे छेद है जिससे पानी निकल जाए। गत्ते का डब्बा है, उसमें छेद करने की कोई जरूरत नहीं होती है मिठाई के डब्बे में। अब हम इसके ऊपर पानी छिड़क रहे हैं। अच्छे से पानी डालना है कि सारी मिट्टी में वो समा जाए, मिट्टी गीली हो जाए। और अब ये तैयार है रखने के लिए। अगर सर्दी बहुत ज्यादा है और आप इसे बाहर रख रहे हैं तो आप रात में ढक सकते हैं। ऐसे ही एक हफ्ते में लगभग ये इतनी सुंदर सी घास उगकर तैयार हो जाती है। अब हम इसको जूस कैसे बनाएंगे, देखिए ये हमने कैंची से काटा। आपको जितनी जरूरत है आप आधे डब्बे को भी काट सकते हैं। ये मेरा मिठाई के डब्बे में उगी हुई Wheat grass है। इसमें भी आप आसानी से इसी विधि से मिट्टी डालकर उगा सकते हैं। तो ये मैं काट रही हूँ Wheat grass को अपनी। video अच्छे लगते हैं तो लाइक का बटन जरूर दबाएं, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, मित्रों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। ये हमने घास को काट लिया। अब अच्छी तरह से धो लीजिए, उसमें मिट्टी के कण हो सकते हैं तो दो तीन बार उसको आप पानी डालकर अच्छे से धोएंगे। घास के बीच में कोई मिट्टी अटकी ना हो, इस बात का हमें ख्याल रखना है कि हमारा जूस किरकिरा ना हो जाए। तो हम अच्छे से दो तीन बार पानी डालकर इस घास को धो लेंगे। तो आशा है आप भी इसको उगाना पसंद करेंगे। अब हमारी घास धुल गई है तो हम अपने कटिंग बोर्ड पर लाकर इसको तेज चाकू लीजिएगा। बहुत चाकू जो है वो तेज होने से अच्छा कट जाता है और साग की तरह, जैसे हम साग काटते हैं ना, उसी तरह से बारीक बारीक हम इसको काट लेंगे।
जूस बहुत आसानी से बन जाएगा और ये सारा काम फटाफट हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनाने में, काटने में, धोने में, तो चुटकियों का काम है ये। तो इसको हमने इस तरह से काटा। अब आगे देखते हैं आगे हम क्या करने वाले हैं। मिक्सी में पानी थोड़ा सा डालकर, इस कटी हुई घास को डालकर और अब हम इसको पीसेंगे। सही समझा आपने, हाँ, ये हमने पीस लिया मिक्सी में, क्योंकि हमने इसको काट लिया था इसलिए ये मिक्सी में अटके नहीं, वरना इसके रेशे मिक्सी के ब्लेड में अटक जाते हैं। तो ये मैंने ट्रिक बताई आपको। चम्मच की मदद से या हाथ की मदद से आप इस जूस को आसानी से निकाल सकते हैं। अभी एक और बहुत ज़रूरी बात मुझे आपको बतानी है, तो वीडियो आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो ये हमने हाथ से निकाल कर देखा, यदि आप चाहें, आप हाथ से ना निकालना चाहें तो आप इस तरह से सूती पतला कपड़ा लेकर उससे भी ये जूस निकाल सकते हैं। तो ये हमने कपड़ा लिया, इसको इस तरह से लपेट कर और बस फटाफट हमारा हरा green juice, wheat grass juice निकल जाता है। तो यहाँ तक तो बात हुई कि हम जूस को कैसे निकालेंगे। अब जो एक ज़रूरी बात है वो ये है कि इसमें आप देख रहे हैं ऊपर झाग हैं। ये जो झाग हैं ये सेहत के लिए अच्छे नहीं हैं, इनको हमें फेंक देना है, इनको हमें कंज्यूम नहीं करना है। तो इस तरह से ये झाग हम उतारेंगे, इसको हम हटा रहे हैं जूस के ऊपर से। तो ये हमने झाग हटा दिए। अब जो नीचे जूस है ये हमारा सेहत की टॉनिक है। बस ये आपने समझा कि कैसे हमने उगाया। तो आप एक एक दो दो दिन की अंतर से ऐसे ही गेहूं उगा सकते हैं डब्बों में और ये बेहतरीन सेहतमंद जूस आप पी सकते हैं। आशा है आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। लाइक का बटन जरूर दबाएं, मित्रों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।